हेलो बच्चों, कैसे हो आप। आज हम कक्षा चार पर्यावरण अध्ययन की वर्कशीट हल करेंगे, सप्ताह 28 पाठ 25 चटपटी पहेलियाँ। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, रिक्त स्थान भरिए। यहाँ पर कुछ खाली स्थान दिए गए हैं, हमें इन खाली स्थानों में सही शब्द को भरना है। यहाँ पर कुछ शब्द भी दिए गए हैं, मिश्रण, हल्दी, केसर, सौंफ। तो इन्हें सही खाली स्थान में भरना है। क, डैश किसी भी घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करती है, तो यहाँ हम लिखेंगे हल्दी। ख, खाना खाने के बाद अपने मुंह को ताज़ा रखने के लिए हम डैश खाते हैं, तो यहाँ लिखेंगे सौंफ। ग, डैश दुनिया के सबसे महंगे मसालों में से एक है, तो यहाँ लिखेंगे केसर। केसर दुनिया के सबसे महंगे मसालों में से एक है। घ, गरम मसाला बहुत सारे मसालों का डैश होता है, तो यहाँ लिखेंगे मिश्रण। गरम मसाला बहुत सारे मसालों का मिश्रण होता है। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न दो, मसालों को पहचानिए व उनका नाम लिखिए। तो बच्चों, आपकी वर्कशीट में कुछ मसालों के चित्र दिए गए हैं। आपको मसालों के चित्र में मसाले का नाम पहचानना है और लिखना है। इस चित्र में जो मसाला दिया गया है उसका नाम है जीरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चित्र में जो मसाला दिखाया गया है उसका नाम है बड़ी इलायची। इस चित्र में लौंग को दिखाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चित्र में छोटी इलायची को दिखाया गया है और इस चित्र में जो मसाला दिखाया गया है उसका नाम है काली मिर्च, तो यहाँ काली मिर्च लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चित्र में जो मसाला दिखाया गया है इसका नाम है साबुत धनिया, तो यहाँ साबुत धनिया लिखेंगे। इस चित्र में सरसों को दिखाया गया है, तो यहाँ सरसों को लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चित्र में जिस मसाले को दिखाया गया है उसका नाम है मेथी, तो यहाँ मेथी लिखेंगे। और अंतिम चित्र में जिस मसाले को दिखाया गया है उसका नाम है अजवाइन, तो यहाँ अजवाइन लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, नीचे दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और सही गलत का चिन्ह लगाइए। तो बच्चों, नीचे वाक्य दिया गया है, आपको वाक्य को पढ़कर सही या गलत का चिन्ह लगाना है। वाक्य है, अलग-अलग जगह के अलग-अलग मसाले होते हैं, तो यहाँ हम सही का निशान लगाएंगे। यह बिल्कुल सही वाक्य है कि अलग-अलग जगह के अलग-अलग मसाले होते हैं। प्रश्न चार करते हैं, मसालेदार खाने के अपने फ़ायदे व नुकसान होते हैं। अपने परिवार के साथ चर्चा करके इस वाक्य के विषय में अपनी राय लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ चर्चा करके मसालेदार खाने के अपने फ़ायदे व नुकसान होते हैं के बारे में लिखना है। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, हाँ, यह कथन सही है कि मसालेदार खाने के अपने फ़ायदे व नुकसान होते हैं, क्योंकि यदि हम इनका उपयोग सही मात्रा में करें तो यह फ़ायदा करते हैं, और अगर हम इनका अत्यधिक या ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो ये सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं। बच्चों, जब हम ज़्यादा मसालेदार खाना खाते हैं तो हमें पेट संबंधित रोग व अन्य रोग हो जाते हैं, जैसे पेट में जलन, पेट में गैस बनना, दस्त लग जाना इत्यादि। इसलिए हमें संतुलित मात्रा में ही मसालों का अपने भोजन में प्रयोग करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन कौशल सप्ताह 28, यात्रा हेतु ध्यान देने योग्य बातें। हम सभी को यात्रा करना पसंद है, चाहे वह किसी काम के लिए हो या मनोरंजन के लिए। हमें सुरक्षित और आरामदायक यात्रा के लिए यात्रा संबंधी ध्यान देने योग्य बातों के विषय में पता होना चाहिए। कुछ जानकारियों का समूह होता है जो हमें किसी भी यात्रा के लिए योजना बनाने और लागू करने में सहायक होता है। यह अत्यंत उपयोगी कौशल है जिसे सीखने की आवश्यकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपके जीवन कौशल की वर्कशीट में कुछ गतिविधियां दी गई हैं, जिसमें प्रश्न एक, स्कूल पिकनिक पर जाने से पहले आपके द्वारा क्या तैयारी योजना बनाई जाती है। तो बच्चों, यहाँ आप लिखेंगे कि स्कूल की पिकनिक पर जाने से पहले आप क्या योजना या तैयारी करते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। पहला, अभिभावकों से पिकनिक पर जाने के लिए अनुमति लेना। दूसरा, खाने पीने के लिए क्या-क्या चीज़ें ले जानी हैं। तीसरा, पिकनिक पर जाने से एक दिन पहले सारी तैयारी कर लेना। चौथा, समय पर विद्यालय पहुंचना व अनुशासन में रहना। पांचवा, माता-पिता व शिक्षक शिक्षिकाओं की बातों का पालन करना। बच्चों, आप इन बातों के अलावा भी अन्य बातें लिख सकते हैं जो कि आपको लगता हो कि स्कूल पिकनिक पर जाने से पहले आप उसकी तैयारी या योजना बनाते हैं। प्रश्न दो करते हैं, आपके गांव की यात्रा की योजना बनाते समय आपके परिवार को क्या तैयारी करनी होती है? आप अपने माता-पिता से पूछें और जवाब दें। तो बच्चों, यहाँ पर आप अपने माता-पिता से पूछकर इस प्रश्न का उत्तर लिखने की कोशिश करेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ। पहला, गांव जाने के लिए रेल टिकट का या अन्य साधन का प्रबंध करना। दूसरा, ज़रूरी सामान को सही तरह से पैक करना। तीसरा, खाने पीने की चीज़ें रास्ते के लिए तैयार करना। चौथा, गांव जाने के लिए पिताजी अपनी छुट्टी लेते हैं। पांचवा, विद्यालय में गांव जाने की सूचना देना। बच्चों, इन बातों के अलावा भी आप अन्य बातें अपने परिवार के सदस्यों के अनुसार लिख सकते हैं। चलिए तीसरा प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन, जब आप बाहर जाते हैं तो आजकल मास्क पहनना ज़रूरी है, क्या आप इस नियम का पालन करते हैं? तो इसका उत्तर लिखेंगे, हाँ, मैं इस नियम का पालन करता हूँ और सभी को इस नियम का पालन करने के लिए कहता भी हूँ ताकि कोरोना महामारी से बचा जा सके। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.